हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है कि अब अपन उस वाले सेगमेंट पर पहुंच गए हैं ईटीएफ्स की चर्चा करते करते, जहां पर आप प्लेजिंग करना पहली बार शुरू करेंगे। अब अधिकतर लोगों को ये डाउट होता है कि मैं प्लेज करूं किसको, ये तो ETF pledge नहीं होता, वो ETF तो प्लेज नहीं होता, इस ETF पे कम मार्जिन मिलता है। देखिए, आपको अगर ETF में लॉन्गर टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है और उसे प्लेज भी करना है तो कोशिश करें कि ओवरसीज ETF को अवॉइड करें। अब ओवरसीज ETF का मतलब एम एच के टेक, मेफेंग, मोन हंड्रेड, हैंगसेंग बीस, अगर आप इन सब पे ट्रेडिंग करेंगे और इनमें अपनी वेल्थ बनाने को जाएंगे, प्लस साथ में अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग भी करनी है, तो आप एक चीज देखोगे कि आप उन्हें प्लेज नहीं कर पाओगे या कुछ सर्टेन लिमिट तक ही प्लेज कर पाओगे, उसके बाद प्लेज नहीं कर पाओगे। तो क्या दिक्कत होगी कि उनका फंड ब्लॉक हो जाएगा और आप उन्हें दो तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। अब बात कर लेते हैं कि पैसे को दो तरीके से इस्तेमाल करने का क्या कैलकुलेशन है। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, एक फंड लेके आता हूँ, उस फंड को एक ETF में लगाता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे अभी हाल के लिए मैं ले लेता हूँ निफ्टी बीस। अब क्या होता है, जब मैं इसमें एक लाख की बाइंग करता हूं, तो जैसे ही एक लाख की बाइंग करता हूं, एक स्पेसिफिक परसेंटेज होता है जिसे हम बोलते हैं हेयर कट। वो परसेंटेज काटने के बाद बाकी का पैसा जो है, जब भी आप इसे क्या कर दोगे, प्लेज कर दोगे, तो ब्रोकर आपको, लेट सपोज अपन मान के चलते हैं एग्जांपल के तौर पे कि इसके ऊपर हेयर कट बीस परसेंट का है, तो एक लाख में बीस परसेंट कम करके अस्सी हजार रुपए ब्रोकर आपको दे देगा कि आप इसको इंट्राडे में जैसे इस्तेमाल करना है वैसे इस्तेमाल करो, इसके ऊपर चवन्नी का ब्याज नहीं लगेगा। इसे हम कहते हैं प्लेजिंग का कॉन्सेप्ट। अब यहां पे दूसरा करने जाता है, आदमी ये बोले कि नहीं मेरे को इंट्राडे के लिए इस्तेमाल नहीं करना, मुझको इसको इस्तेमाल करना है पोजिशनल। तो पोजिशनल इस्तेमाल करने के लिए आपको अपने पास से लाना पड़ता है कैश कंपोनेंट। अदरवाइज जो बचा हुआ फंड है, जो आप फंड को इस्तेमाल करोगे, अगर आपने पूरा का पूरा फंड इनका इस्तेमाल किया है तो ये जो है उसके ऊपर कुछ परसेंटेज से ब्याज लेंगे। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। आधा जो है अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करने जा रहे हो, मैं आपको दोनों कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करने जा रहे हो तो आपके पास होना चाहिए फिफ्टी फिफ्टी, यानी कि फिफ्टी आपके पास होना चाहिए प्लेज का मार्जिन और फिफ्टी परसेंट जो है वो होना चाहिए आपके पास कैश कंपोनेंट। अब एक डाउट निकल के आया, ये कैश कंपोनेंट क्या है? बस यहीं से जाकर के अपनी वीडियो शुरू होती है कि ये जो आपको liquid bees दिखाई दे रहा है यही आपका कैश कंपोनेंट की तरह काम करेगा। अब liquid bees पोर्टफोलियो में क्यों जरूरी हो जाता है? अगर मुझे पोजिशनल ट्रेडिंग करनी है ऑप्शंस की और उन्हें प्लेज भी करना है, मतलब मुझे अपने ETF को प्लेज भी करना है और उसके ऊपर फिर मुझे पोजिशनल ट्रेडिंग भी करनी है, तो वहां पर liquid bees जरूरी हो जाता है। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या खरीदूं, कैसे बाइंग करूं, कैसे सेलिंग करूं, ETF का कुछ भी नॉलेज नहीं है और कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, पर option selling करनी है, तो सबसे बेटर तरीका क्या होगा? अब देखिए, एक आदमी वो है जो एक लाख रुपए लेके आता है, पर उसे ये पता ही नहीं है कि मैं इस एक लाख रुपए पे पांच परसेंट साल का कमाते हुए भी इसके ऊपर option selling कर सकता हूं।
तो यहीं से जाकर के option selling की शुरुआत होती है कि आप लोगों को option selling कैसे करना है। आप लोगों को पांच परसेंट यानी कि साल के पांच हजार रुपए तो पहले अपनी जेब में रखने ही है और फिर जाकर के option selling करना है। तो आपकी कैपिटल एक लाख नहीं है, एक लाख पांच हजार है, पैसा मान के काम करना, जो कि साल के अंत तक हो जाएगी। अब कैसे हो जाएगी, इसी के लिए जो है एक इंस्ट्रूमेंट है जिसे हम कहते हैं liquid bees. इसका अगर हम इस्तेमाल करेंगे, इसमें अगर हम बाइंग करेंगे और बाइंग करने के बाद जब भी हमारे पास एक्सेस फंड होगा हम इसे बाय करके छोड़ते चले जाएंगे और उसको प्लेज करके अगर हम उसके ऊपर ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे तो हम जो रिटर्न बना के आएंगे वो अच्छा रिटर्न कहलाएगा। अब कैसे कहलाएगा, अगर आपने साल भर में option selling से मरी से मरी बात करूं, बहुत खराब रिटर्न की बात करूं, सिर्फ बारह परसेंट कमाया और पांच परसेंट आपको liquid bees से आ गया, तो आपका टोटल रिटर्न कितना पहुंच गया, सत्रह अठारह परसेंट के आसपास पहुंच गया। तो बस इस कॉन्सेप्ट से अपने को वर्किंग करनी है तो भी आपका रिटर्न बढ़ के आएगा। अब लोग बाग क्या गलती करते हैं, वो क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि वो सीधा आते हैं एक लाख रुपए से, उनको पता नहीं होता है कि liquid bees नाम की चीज है और दूसरे अदर इंस्ट्रूमेंट है जो कि कैश कंपोनेंट की तरह बिहेव करते हैं और उसके ऊपर मुझे एक स्पेसिफिक रिटर्न आएगा। वो इस रिटर्न को लूज करते हैं और लूज करते करते वो साथ में option selling करते हैं। अरे option selling ही करनी है, इंट्राडे में ही करनी है या पोजिशनली करनी है, जैसे भी करनी है, आपके पास कैश कंपोनेंट अवेलेबल है, आप उसका इस्तेमाल करके ट्रेड करो, क्या दिक्कत है। आपका फंड थोड़ा सा कम हो रहा है, कम कैसे हो रहा है, आपके पास अगर एक लाख रुपए हैं तो ये कितना कट करते हैं, ये कट करते हैं दस परसेंट, तो आपके पास एक लाख नहीं होकर के कितने हो जाएंगे, नब्बे हजार। अब आप क्या करो, अपनी जेब से बीस हजार रुपए ऊपर से डाल दो और क्या बोलो कि यही मेरा रिस्क है। तो यहाँ पे जाकर के आपका रिस्क मैनेजमेंट सुधरता है। अब ध्यान से देखिए, आप जब एक लाख रुपए से प्योर ट्रेडिंग करने को जाओगे तो आप क्या कर सकते हो, उसमें से चालीस हजार भी खो सकते हो, पचास हजार भी खो सकते हो। ये आदमी करता है गड़बड़ी जब स्टार्टिंग में option selling करने आता है। पर अब मैं आपको एक सॉलिड गणित बता रहा हूं। क्या गणित है देखिए, अगर मैं एक लाख रुपए डालता हूं liquid bees में, अभी liquid bees के चार्ट पे भी लेके चलूंगा कैसा दिखाई देता है, जो आप बोल रहे हो कि इसमें घट गया तो गिर गया तो इस पे भी लोगों को डाउट होगा कि अरे ये नीचे गिर गया तो, अरे नहीं गिरेगा, समझेंगे वो भी समझेंगे। अगर मैं एक लाख रुपए liquid bees पे डाला तो उन्होंने मुझे नब्बे हजार दे दिए। अब नब्बे हजार पे मैंने बीस हजार रुपए ऊपर से मिला है, जो मेरे कैश में दिखेंगे कि ये बीस हजार रुपए मेरे खुद के हैं जो मैंने डाले हैं। जिस दिन ये बीस हजार खत्म हो जाएंगे उस दिन जाकर के मैं बोलूंगा कि मेरी स्ट्रेटेजी में गड़बड़ी है और या तो मुझे स्ट्रेटेजी को रिप्लेस करना है या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग रोकनी है अभी हाल के लिए। क्या बोला मैंने आपसे, आपको बीस परसेंट अगर चले जा रहा है आपके कैपिटल पे, एक्चुअली में चला कितना गया, बीस परसेंट से ज्यादा चला गया है, पर आप ये मान के चलो कि आपने एक लाख रुपए लगाए थे, बीस हजार खत्म हो गए, तो आपके कुल मिलाकर के क्या गणित बना कि आपका बीस हजार रुपए का लॉस हो गया, जो कि इक्विवेलेंट होता है बीस परसेंट के आसपास। तो आप जो कोई ऐसी भी स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करते हो, आरी तिरछी ऊपर नीचे, option selling ऑप्शन बाइंग, सबको जोड़ जाड़ करके अगर आपने बीस हजार रुपए लॉस कर दिए आने वाले तीन महीने में, पांच महीने में, तो आप समझ जाना कि आपके option selling के ऊपर कुछ गड़बड़ी है, आपको उस स्ट्रेटेजी को चेंज करने की आवश्यकता है या उसमें कुछ रिप्लेसमेंट और ट्वीक करने की जरूरत आन पड़ी है। बस इतना सा काम होता है अपना, और इसी जगह पे हम liquid bees का इस्तेमाल करते हैं। अब चार्ट पे चलेंगे सीधा। जितनों के मन में ये डाउट है कि मैंने liquid bees खरीदा, हजार रुपए का उसका भाव है, अगर वो गिर गया तो, तो मैं क्या करूंगा, तो ये एकदम बच्चों वाली बात है, वो नहीं गिरता है। अब क्यों नहीं गिरता है इसके बारे में समझेंगे, पहले चार्ट पे चलते हैं। तो अब जैसा आपको सामने दिखाई दे रहा है, अपन चार्ट पे आ चुके हैं liquid bees के। देखने में लगेगा पता नहीं कौन सी खिचड़ी पक रही है, पर आप एक चीज देखो, इसका रेट हजार रुपए का फिक्स है, आपको क्लोजिंग इसकी हजार रुपए पे मिलेगी। आपको जब भी आपको ओपनिंग दिखेगी क्या दिख रही है, हजार रुपए की। कभी कभार कुछ एक आध सौदे ऊपर नीचे हो जाते हैं जहां पे प्राइस ऊपर नीचे चले जाती है। हमें मार्केट करके कभी भी नहीं बेचना है। मैं जब भी बेचूंगा हजार के भाव से बेचूंगा लिमिट लगा के, और मैं जब भी खरीदूंगा हजार के भाव से खरीदूंगा लिमिट लगा के। इससे ज्यादा तेज दिमाग चलाने की जरूरत नहीं है। आप थोड़े से समझदार होंगे तो आप 99.99 पे बाइंग, सेलिंग जो है आप एक हज़ार पॉइंट जीरो एक पे लगा करके छोड़ देंगे। इससे ज्यादा कुछ और दिमाग चलाने की जरूरत नहीं है। अब बात आ जाती है कि ये हमको पैसा देगा कैसे। देखिए ये एक ऐसा ETF है जो कि गवर्नमेंट की repo rates, reverse repo rate और ट्रिप्स पे पैसा लगाता है। अब ये क्या होता है, ये सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन को बीट करने का प्रयास करता है, इसके अलावा इसका कुछ और एम नहीं होता है। तो हमारा एम भी यही है, हम सिर्फ इसमें पैसा डाल के हमारा पैसा जो ब्रोकर के पास खाली पड़ा रहता है उसके ऊपर कुछ वर्किंग करना चाह रहे हैं, और बाकी के फंड से हम जो है अपने ट्रेडिंग को इंप्रूव कर रहे हैं, हमारी ट्रेडिंग को कर रहे हैं और उसके ऊपर कुछ बेटर करने का प्रयास कर रहे हैं कि हम जाकर के बैंक को डबल मार्जिन से हराएं। बस इसके अलावा हमारा कुछ लेना देना नहीं है। अब बैंक को डबल मार्जिन से हराने का मतलब ये है, अगर कोई एक स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो कि आपको एफडी पर nine, nine point eight five percent return तक दे देता है सीनियर सिटीजन पे, तो आपकी कोशिश ये होना चाहिए कि आप कम से कम 18 से 19% कमाओ ताकि आप उस वाले बैंक को बीट कर सको। बस इससे ज्यादा हमें टेंशन नहीं लेनी है। स्टार्टिंग में ऑप्शन ट्रेडिंग अगर मेरा मोटिव है और ऑप्शन ट्रेडिंग से मुझे पैसा कमाना है तो आप liquid bees में अपना फंड रखो, फिर फंड को आप इंटरडे में इस्तेमाल करो, पोजिशनल इस्तेमाल करो, आपकी मर्जी है। और ये होता है बेसिक कॉन्सेप्ट पहली बार जाकर के ऑप्शन ट्रेडिंग करने का, वो भी option selling में। अब लोग क्या करते हैं, तीस चालीस हजार रुपए लेके आते हैं, पचास हजार रुपए लेके आते हैं और option selling को ट्राई करते हैं। ट्राई करना अच्छी बात है, पर ट्राई भी करना है तो liquid bees खरीद के। इससे फायदा क्या होगा कि आपका पैसा टूटेगा नहीं। आप पचास हजार रुपए लेके आए हो, पचास हजार रुपए डालो, पांच हजार रुपए ऊपर से डालो, उस पांच हजार के खत्म होने पर अपनी स्ट्रेटेजी में ट्वीक करना शुरू करो, चेंजेस करना शुरू करो, क्योंकि आपकी रकम अब टूटने वाली है। रकम को नहीं टूटने देना है, और रकम को अगर मैंने बचा लिया तो मैंने पैसा कमा लिया। इस सिद्धांत से जो है हम काम करते हैं। I hope आप लोगों को यहाँ पे समझ में आया होगा कि liquid bees कैसे काम करती है, क्या इसकी वर्किंग होती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बता देता हूँ, liquid bees अगर आपने खरीद ली है तो आपको ऐसा लग रहा है कि आपने पैसा कमा लिया है, तो पैसा कुछ भी नहीं कमाया है। आप एक्चुअली में बैंक ब्याज से कम पैसा कमा रहे हो, ये चीज का आपको ध्यान रखना है। जरूरी नहीं है कि ये पांच परसेंट का रिटर्न देगा, हम ये मान के चल रहे हैं पांच परसेंट। मार्केट की सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये डिपेंड करता है, कभी कभार इसके रिटर्न तीन परसेंट और चार परसेंट के भी चले जाते हैं, तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। हम बस इसका इस्तेमाल करके हमारे पैसे पर जो फंड बिल्कुल फ्री हो चुका था, जो फंड का हम कुछ इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, उसके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमा रहे हैं, प्लस उसे डबल तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए हम liquid bees का इस्तेमाल करते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगने पर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।